SSC previous year question reasoning के चैप्टर सेवन सीरीज का क्वेश्चन हम लोग करेंगे। पहला क्वेश्चन हम लोग देखते हैं, एसएससी उन्नीस सौ निन्यानवे में आया है। निम्न श्रेणी में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए, एक जीरो तीन दो पाँच छः, फिर क्वेश्चन मार्क। तो ये क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या रखा जाएगा? तो यहाँ पे हम लोग पहले सीरीज लिख लेते हैं, एक जीरो तीन दो पाँच छः और फिर क्वेश्चन मार्क। तो डिफरेंस हम लोग देखते हैं, मल्टीप्लिकेशन देखते हैं, एडिशन देखते हैं। तो एक से जीरो हुआ, यानी एक था जीरो हो गया तो माइनस वन हुआ, जीरो से तीन हो गया तो प्लस थ्री हुआ, तीन से दो हो गया तो तीन से एक घटेगा तब दो होगा, दो से पाँच हुआ यानी प्लस थ्री हुआ। तो अगर हम लोग जल्दबाजी में देखेंगे कि एक घटा तीन जुड़ा, एक घटा तीन जुड़ा, लेकिन यहाँ देखिए पाँच से छः हो गया यानी एक जुड़ रहा है, तो ये कोई पैटर्न नहीं फॉलो हो रहा है अगर डिफरेंस की बात करी जाए, क्योंकि पहले एक घटा तीन जुड़ा, एक घटा तीन जुड़ा, अब एक जुड़ रहा है, तो डिफरेंस में कोई पैटर्न नहीं मिल रहा है। तो अब हम लोग क्या करें, दूसरा तरीका देखते हैं। अगर जल्दबाजी में आप करेंगे कि एक घटा तीन जुड़ा, एक घटा तीन जुड़ा तो गलत हो जाएगा। फिर से देखते हैं, एक जीरो तीन दो पाँच छः और ये क्वेश्चन मार्क है, यानी हर नंबर में देखें तो डिफरेंस में कोई पैटर्न नहीं मिल रहा है। अब देखते हैं, एक से हम तीन गए, अल्टरनेट देखते हैं, तो एक से तीन गए तो हमने दो जोड़ा होगा, तीन से पाँच गए तो दो जोड़ा होगा, अल्टरनेट नंबर में पैटर्न देखते हैं। जीरो से दो हुआ तो हमने दो जोड़ा, फिर दो से छः हुआ तो चार जोड़ा, यानी दो सीरीज मिल रही है, अल्टरनेट सीरीज यहाँ पे मिल रही। एक सीरीज तो हमारी है पहली वाली एक तीन पाँच, एक तीन, अल्टरनेट में एक तीन पाँच, और ये क्वेश्चन मार्क वाला इसी सीरीज में आ गया। और अगली सीरीज क्या बन रही है, जीरो दो छः, जीरो दो छः, ये डॉट डॉट करके। इसमें क्या पैटर्न है, पहले दो जुड़ा, फिर चार जुड़ा, फिर ये आएगा। अब इसमें क्या है, दो दो जुड़ रहा है, वन प्लस टू मिलके थ्री हुआ, थ्री प्लस टू मिलके फाइव हुआ, तो फाइव प्लस टू मिलके क्वेश्चन मार्क होगा, यानी फाइव प्लस टू सेवन यहाँ पे रखा जाएगा। तो आंसर हमारा करेक्ट हो गया इसका डी सेवन। तो इसमें हमको ये ध्यान रखना है कि डिफरेंस अगर देखेंगे तो एक से जीरो हुआ, एक घटा तीन बढ़ा, एक घटा तीन बढ़ा, तो जल्दबाजी में गलत हो जाएगा। इसलिए हमको ये यहाँ तक अगर आप देखेंगे तब पता चलेगा कि ये डिफरेंस में पैटर्न नहीं है, ये अल्टरनेट नंबर सीरीज बना रहे हैं, वन यानी one three five question mark zero two six. Question number दो हम लोग देखते हैं, एसएससी उन्नीस सौ निन्यानवे में आया है, निम्न श्रेणी में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए, चौदह सौ अड़तीस, चौदह सौ उनतीस, चौदह सौ सत्रह, चौदह सौ दो, फिर क्वेश्चन मार्क। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे फिल करना है। तो पहले सीरीज हम लोग दोबारा लिख लेते हैं, चौदह सौ अड़तीस, चौदह सौ उनतीस, चौदह सौ सत्रह, चौदह सौ दो और ये क्वेश्चन मार्क। अब डिफरेंस हम लोग देखें तो चौदह सौ अड़तीस से चौदह सौ उनतीस घटाएंगे तो उनतीस एक तीस और आठ अड़तीस, यानी कितना घट रहा है यहाँ पे, नौ घट के ये हो रहा है। यहाँ से फिर देखें उनतीस से सत्रह हो गया, यानी सत्रह तीन बीस और नौ उनतीस, यानी ये माइनस बारह हो रहा है। सत्रह से ये चौदह सौ सत्रह से चौदह सौ दो हो रहा है, तो ये क्या हुआ, माइनस पंद्रह हुआ। तो अगला ये क्या पैटर्न है ये देखना है। तो माइनस नौ हुआ, फिर माइनस बारह हुआ, फिर माइनस पंद्रह हुआ। तो ये देखिए इसमें कितना कितना बढ़ता जा रहा है आपका, माइनस नौ घटाया, फिर माइनस बारह घटाया, फिर माइनस पंद्रह घटाया, तो अगले में क्या होगा, माइनस तीन बढ़ता चला जा रहा है, यानी माइनस ती माइनस नौ में ये माइनस नौ में माइनस तीन जुड़ा, फिर माइनस बारह में माइनस तीन जुड़ा, तो अगला क्या घटाया जाएगा, माइनस पंद्रह में माइनस तीन जुड़ेगा, यानी माइनस अट्ठारह। तो माइनस अट्ठारह घटेगा, यानी चौदह सौ दो से चौदह सौ दो से आपका अट्ठारह घटेगा, तो बारह में से आठ गया चार, और यहाँ पे हो गया नौ, नौ में से एक गया आठ और तीन, तेरह सौ चौरासी, तेरह सौ चौरासी आ गया। ऑप्शन बी हमारा करेक्ट हो गया। तो सिंपल सी सीरीज थी, इसमें हमको डिफरेंस देखना था, तो नौ घटा, फिर बारह घटा, फिर पंद्रह घटा, तो अगला क्या घटाने पे क्वेश्चन मार्क आएगा, अट्ठारह घटाने पे। तो आंसर हमारा हो जाएगा चौदह सौ दो से अट्ठारह घटा देंगे, ये आएगा तेरह सौ चौरासी। क्वेश्चन नंबर तीन देखते हैं, लुप्त संख्या ज्ञात करना है सीरीज में, एक दो छः चौबीस क्वेश्चन मार्क सात सौ बीस। तो पहले सीरीज हम लोग लिख लेते हैं, एक दो छः चौबीस क्वेश्चन मार्क यहाँ पे सात सौ बीस। तो क्वेश्चन मार्क की जगह फिल करना है। अगर डिफरेंस देखें तो एक का डिफरेंस, फिर चार का डिफरेंस, फिर ये आपका अट्ठारह का डिफरेंस, तो डिफरेंस में कोई पैटर्न नहीं मिलेगा। तो क्या पैटर्न हो सकता है, यहाँ देखिए एक से दो हुआ हमारा, एक से दो गए तो यानी क्या किया हमने, वन इंटू टू हुआ। दो से छः हो, कब होगा, जब टू इंटू थ्री होगा। छः से चौबीस कब होगा, जब सिक्स इंटू फोर होगा। तो अब देखिए क्या पैटर्न मिल रहा है, पहले मल्टीप्लाइड बाय पहले नंबर मल्टीप्लाइड बाय टू, टू अगला नंबर मल्टीप्लाइड बाय थ्री, अगला नंबर मल्टीप्लाइड बाय फोर, यानी पहले दो से गुणा किए, फिर तीन से गुणा किए, फिर चार से गुणा किए, तो अगला नंबर क्या होगा, मल्टीप्लाइड बाय फाइव, और अगला नंबर क्या होना चाहिए, मल्टीप्लाइड बाय सिक्स, यानी ये नंबर क्वेश्चन मार्क हमारा हो जाएगा चौबीस गुणे पाँच। तो चौबीस गुणे पाँच क्या होगा, पाँच चौके बीस के जीरो हासिल दो, पाँच दूनी दस, दो बारह, एक सौ बीस होगा। और देखिए अगला नंबर मल्टीप्लाइड बाई छः, अगर एक सौ बीस में हम लोग छः से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आपका सात सौ बीस आ जाएगा। तो ये हमारा पैटर्न सही है और यहाँ पे जो क्वेश्चन मार्क की जगह नंबर है एक सौ बीस आएगा। ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया।
क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, निम्न श्रेणी में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। ये आपका डेट दिया हुआ है चार बारह पंचानवे, फिर एक जनवरी छियानवे हुआ, फिर उनतीस जनवरी छियानवे, फिर छब्बीस फरवरी छियानवे। तो क्वेश्चन मार्क की जगह पे क्या होगा? तो पैटर्न पहले हम लोग देख लेते हैं, ये आपका नंबर पहले नोट कर लेते हैं। आपका है चार दिसंबर उन्नीस सौ पंचानवे, अगला है आपका एक जनवरी छियानवे, फिर है उनतीस जनवरी छियानवे, फिर आपका है छब्बीस फरवरी छियानवे और फिर क्वेश्चन मार्क। तो देखिए दिसंबर, चार दिसंबर से एक जनवरी हुआ, यानी चार दिसंबर पंचानवे से एक जनवरी छियानवे हुआ। दिसंबर हमारा इकतीस का होता है, दिसंबर में इकतीस दिन होता है, तो चार दिसंबर से एक जनवरी तक हमारा हो जाएगा सत्ताईस, इसमें हो गया एक, ये अट्ठाईस दिन का डिफरेंस हो गया। एक जनवरी छियानवे से उनतीस जनवरी छियानवे जाएंगे तो कितना डिफरेंस हो गया, अट्ठाईस दिन का डिफरेंस हो गया। उनतीस जनवरी छियानवे से छब्बीस फरवरी तक जाएंगे तो इसमें डिफरेंस क्या आ जाएगा, जनवरी भी आपका इकतीस का होता है, तो ये डिफरेंस कितना हो गया, अट्ठाईस दिन का। यानी अब हमको इसमें क्या करना है, ये जो छब्बीस फरवरी छियानवे है, छब्बीस फरवरी छियानवे, इसमें वो नंबर लिखना है कि डिफरेंस आपका क्या है, अट्ठाईस है, यानी इसमें अट्ठाईस दिन हमको जोड़ देना है। तो अट्ठाईस दिन जब इसमें हम जोड़ेंगे तो ये आपका फरवरी है, तो ये हो जाएगा आपका छब्बीस फरवरी से ये हो जाएगा पच्चीस मार्च छियानवे, क्योंकि फरवरी आपका जो होता है, फरवरी उनतीस दिन का होता है, तो फरवरी उनतीस दिन का है, तो छब्बीस से लेके उनतीस हुआ, और यानी जो है तीन दिन हो गया छब्बीस से उनतीस, तो महीना आपका पूरा हो गया फरवरी। फिर पच्चीस दिन और ले लिया इसमें मार्च में, तो पच्चीस तीन अट्ठाईस दिन, तो ये अट्ठाईस दिन का डिफरेंस आ गया। तो पच्चीस मार्च उन्नीस सौ छियानवे, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर बी करेक्ट हो गया। तो एकदम सिंपल सा क्वेश्चन ये था, इसमें जो दिए थे चार डेट दिए हुए थे और डेट में डिफरेंस हमको देखना था, तो डिफरेंस जैसे ही हमको देखा अट्ठाईस दिन पता चल गया, तो जो लास्ट वाला है क्वेश्चन मार्क के पहले इसमें अट्ठाईस दिन जोड़ देंगे, तो छब्बीस फरवरी में अट्ठाईस दिन जोड़ेंगे तो फरवरी आपका होता है उनतीस दिन का, तो ये हो गया पच्चीस मार्च छियानवे। क्वेश्चन नंबर फाइव हम लोग देखते हैं, निम्न श्रेणी में लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए। श्रेणी क्या है आपका, दो तीन दस उनतीस छियासठ क्वेश्चन मार्क। तो श्रेणी हम लोग पहले लिख लेते हैं, दो तीन दस, उनतीस, छियासठ, क्वेश्चन मार्क। अब इसमें डिफरेंस हम लोग देखते हैं। डिफरेंस दो से तीन हुआ, यानी दो में हमने एक जोड़ा होगा, तीन से दस हुआ, यानी तीन में सात जोड़ा हो गया, दस से उनतीस हुआ, यानी उन्नीस जोड़ा होगा हमने, और उनतीस से छाछठ हुआ तो यानी उनतीस एक तीस, तो ये सैंतीस ऐड किया होगा हमने। तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क क्या ऐड किया जाए, तो डिफरेंस हमारा क्या आ रहा है, एक सात उन्नीस सैंतीस। तो एक सात उन्नीस सैंतीस में कोई पैटर्न है? कोई पैटर्न हमको नहीं दिख रहा है कि यहाँ पे क्या जोड़ा जाए। उन्नीस के बाद एक हुआ, फिर सात हुआ, फिर उन्नीस हुआ, फिर सैंतीस हुआ। तो जब पैटर्न ना मिले डिफरेंस में तो एक बार फिर दोबारा डिफरेंस किया जाता है। तो एक से सात हुआ, जो डिफरेंस आया उनमें डिफरेंस हम लोग देखते हैं, यानी एक सात उन्नीस सैंतीस ये हमारा डिफरेंस आया। अब इसमें डिफरेंस देखते हैं, एक से सात हुआ यानी छः जुड़ा, सात से उन्नीस हुआ यानी बारह जुड़ा, उन्नीस से सैंतीस हुआ यानी उन्नीस एक बीस, ये अट्ठारह जुड़ा, अट्ठारह जुड़ा, यानी छः जुड़ रहा है, फिर बारह जुड़ रहा है, फिर अट्ठारह जुड़ रहा है। यानी अब ये हमको समझ में आ रहा है कि छः फिर बारह फिर अट्ठारह, तो अगला क्या जुड़ेगा, चौबीस जुड़ेगा। तो अगला जो हमारा होगा यहाँ पे कि ये सैंतीस के बाद ये क्या नंबर आएगा यहाँ पे, तो ये सैंतीस में चौबीस जोड़ के आएगा। एकदम सिंपल बात है कि एक में छः जोड़ा तो सात आया, सात में बारह जोड़ा तो उन्नीस आया, उन्नीस में अट्ठारह जोड़ा तो सैंतीस आया, तो छः बारह अट्ठारह चौबीस, तो सैंतीस और चौबीस यानी ये नंबर यहाँ वाला जो होना चाहिए ये सैंतीस और चौबीस, सैंतीस तीन चालीस, बीस साठ और एक इकसठ, ये नंबर क्या हो गया इकसठ। यानी ये जो डिफरेंस वाला नंबर हमारा आया था एक सात उन्नीस सैंतीस, इसका अगला नंबर पता चल गया इकसठ। अब यहाँ पे हम लोग छियासठ प्लस इकसठ कर लेंगे, क्योंकि एक जुड़ा सात जुड़ा उन्नीस जुड़ा सैंतीस जुड़ा इकसठ जुड़ेगा, तो छाछठ प्लस इकसठ, तो ये हो गया सात और छः दूनी बारह, एक सौ सत्ताईस। तो ऑप्शन सी हमारा करेक्ट हो गया। तो अगर एक बार डिफरेंस करने पे पैटर्न ना दिखे तो दोबारा डिफरेंस करके देखना चाहिए। तो वही बात यहाँ पे थी, एक सात उन्नीस सैंतीस डिफरेंस आया तो हमको नहीं पता कि अगले वाले में क्या जोड़ा जाएगा, तो इसमें डिफरेंस किए छः बारह अट्ठारह, तो इसका मतलब अगला वाला चौबीस जोड़ के मिला होगा।